हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब और क्या हाल समाचार हैं आपके। आज हम बात करने वाले हैं tata Motors के बारे में, बिग प्लान। और जब कोई कंपनी करे बिग प्लान तो सीधा फायदा किसको होगा, आपको और हमको। उसके अलावा Hindustan zinc और vedanta की डील से इन्वेस्टर को कहां पर फायदा है और कहां पर नुकसान है समझ लेना जरूरी है, क्योंकि Hindustan zinc के गिरते शेयर को देखकर कहीं आपको ऐसा ना लगे कि अरे मौका है। तो पूरी कहानी को अच्छे से समझिए और तब जानेंगे। तो मैं Mukul Agrawal आपका आप ही के यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। जो भी नए लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन हिट कर लें, नोटिफिकेशन ऑन करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे वीडियो अपलोड होती है तो आपको पता चल सकेगा। तो चलिए शुरू करते हैं, जिसमें हम सबसे पहले Tata Motors के बारे में बात करते हैं कि Tata Motors आप जान ही रहे हो इलेक्ट्रिक व्हीकल में नंबर वन है, इंडिया में नंबर वन है, आगे चल रही है। तो वहां पर ये अपनी ईवी यूनिट में Tata Motors 4000 से 5000 करोड़ जुटाने की योजना है, करेक्ट है। जबकि यहां पर आप ये जान लीजिए कि अक्टूबर 2021 में इन्होंने फंड रेज किया था वन बिलियन डॉलर का, और पता है किस वैल्यूएशन पे किया था, 9.1 बिलियन डॉलर के वैल्यूएशन पर किया था। और अब जनवरी 2023 में हम खड़े हैं, वापस फंड रेज की न्यूज आपके सामने है। तो सवाल ये है कि ऐसा क्यों, और एक ही साल मोटा-मोटा बीता है और उसके बाद वापस से फंड रेज की खबर क्यों? तो पहले आप कमेंट में बताएं कि टाटा मोटर इतना जल्दी क्यों कर रहा है, फिर मैं बताऊंगा। और आपका जवाब अगर मेरे जवाब से मैच हुआ तो आपका एक कॉन्फिडेंस क्रिएट होगा कि आपकी समझ मार्केट के प्रति लगातार बढ़ती जा रही है। तो everyone must reply and match it. अभी न्यूज ये है कि जो एक्सपेक्टेड वैल्यूएशन है, जैसा कि मैंने कहा पुरानी वैल्यूएशन कितनी थी, 9.1 बिलियन डॉलर की, तो अब एक्सपेक्टेड वैल्यूएशन 10.9 बिलियन डॉलर पर फंड रेज की खबर है, यानी 15 से 20% ज्यादा Premium पर। यहां पर दो फंड हाउस का नाम भी आ रहा है, सॉवरेन एंड पेंशन फंड से बात की खबर आ रही है। यहां पर यह क्लियर कर देना जरूरी है कि Tata Motors ने अभी तक ऑफिशियल इस पर कुछ भी नहीं बोला है। यहां पर अब आप ये जान लीजिए कि टाटा मोटर फर्स्ट ऑटोमेकर इंडिया में है जिसने 50,000 इलेक्ट्रिक पैसेंजर व्हीकल एक साल में बेचे हैं, फर्स्ट, जो 2022 में अचीव किया है, जहां पर नेक्सन और टाइगर ईवीज आते हैं। 80% मार्केट शेयर को कवर करके रखे हुए हैं ये लोग इलेक्ट्रिक व्हीकल में। यानी सिंपल इनका टारगेट है कि भैया हम ईवी में आगे बढ़ रहे हैं, ईवी में हम लीडर हैं, तो ईवी में हम ही लीडर रहेंगे, कोई दूसरा नहीं आएगा। ये बहुत सिंपल सी बात है, क्योंकि अभी ताजा तरीन आपने मारुति का भी नाम सुना था कि अब वो ईवी में आ रहे हैं। तो अब इनकी चाहत क्या है वो भी जान लीजिए। इनकी क्लियर कट चाहत है कि आने वाले समय में जो इनका सेल का रेवेन्यू है उसमें 50% रेवेन्यू सिर्फ और सिर्फ ईवी से आए। ईवी की गाड़ी बिके उसमें 50% का रेवेन्यू ऐड हो तो ईवी से हो। और इसके लिए आपको पता है कि Tata Motors लगातार खुद का इकोसिस्टम बना रही है, जहां टाटा पावर से प-, अ, चार्जिंग पावर स्टेशन हो गया, टाटा इलेक्ट्रिक से, अ, टेक्नोलॉजी हो गया, टाटा केमिकल से बैट-, बैटरी हो गया। और यही रीज़न है कि Tata Motors के शेयर कभी भी डाउन होते हैं तो आप देखते हैं लोअर लेवल से वापस कवर होते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं एक पॉजिटिव सेंटीमेंट्स टाटा मोटर को लेकर मार्केट में है। यहां पर लेटेस्ट में आपको पता है Tata Motors ने फोर्ड इंडिया का प्लांट ले लिया है, अब वहां पे भी प्रोडक्शन चालू होगा, वहां पर भी ईवी ही प्लांट बनने की खबर है। तो इस तरीके से ये कई सारी चीजें हैं जो ईवी में इसको आगे लेकर जाएंगी। और क्लियर कट मेरा मानना है कि फंड रेजिंग करके ये किसी भी सूरत में पीछे नहीं रहना चाहती है, क्योंकि आपको पता है कि जब, अ, दूसरी कंपनियों को लगता है तो वहाँ पर इनकी क्लियर कट जो सीधी टक्कर अभी चल रही है महिंद्रा एंड महिंद्रा से चल रही है, वहाँ पर मारुति के आने के बाद ये, अ, खबर के बाद, क्योंकि अभी तक मारुति के साइड से वैसी कोई खबर नहीं थी, लेकिन अब आने के बाद ये और भी तेजी से हाथ पांव मारेंगे कि कोई दूसरा इनसे आगे ना निकल पाए। तो मुझे वहां पर लग रहा है कि ये इस तरीके से आगे आ रही हैं और मुझे लगता है कि ये डेफिनेटली एक बहुत ही अच्छी खबर है एज एन इन्वेस्टर के तौर पे, अगर लॉन्ग टर्म सोचते हैं, क्योंकि ये सब चीज़ से शॉर्ट टर्म की कहानी नहीं, लॉन्ग टर्म की कहानी बनती है। यहाँ पर thank you कि कल मैंने एक सवाल पूछा था कि Telegram में हम और क्या नई चीज़ ऐड करें, तो कल की वीडियो में आपने बताया था। और देखिए हमने कोशिश की कि आप लोगों की डिमांड पर कि सर कुछ नई चीज़ आ रही है तो पोल किया जाए। आज हमने Telegram में पोल भी किया था। सुबह सुबह Tata Motors की न्यूज़ हो या किस तरीके से न्यूज़ है ये सब डालने की कोशिश की थी। उसके अलावा कल रात में जब हमने कल्पतरु पावर के, अ, स्टॉक के लेवल दिया था या IIFL, अ, वेल्थ का दिया था, दोनों स्टॉक में पैसा बना वो भी अपडेट कर दिया। तो इस तरह आपकी सारी डिमांड को हम पूरी करेंगे। अगर कोई नए लोग हों जिन्होंने कल अपनी डिमांड न डाली हो तो आज कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और मैं रिक्वेस्ट करूंगा ये जो फ्री लेवल दे रहे हैं इससे ज़रूर कमाएं, क्योंकि ये सिर्फ आप ही के लिए दिया जा रहा है। वहाँ पर गणतंत्र दिवस के अवसर पर जो 25 जनवरी से हमारी क्लास शुरू हो रही है, वहाँ पर 3+3 का बहुत ही अच्छा ऑफर दिया जा रहा है। तो एक बेहतरीन मौका आपको मिलने वाला है मेरे साथ सीखने का, जहां पर हम आपको सिखाएंगे, चाहे इंट्राडे हो, स्विंग हो, पोजिशनल हो, कुछ भी। इंडिया का बेस्ट मेंटरशिप प्रोग्राम बने मिलेगा, क्योंकि आप बिगिनर हैं, आपको मार्केट के बारे में कोई समझ नहीं है, आप सीखने से ही डरते हैं कि अरे बाबा मेरे को तो कुछ आता नहीं है, मेरे को हिंदी आती है, मेरे को, अ, मोबाइल चलाना आता है, मैं कैसे सीखेगा। तो यहाँ पर आपको मेंटर दिए जाते हैं जिससे कि आप अच्छे से सीखो, अच्छे से ग्रोथ करो, पैसे कमा सको। और वहाँ पर सिर्फ यही नहीं होता है, आप लोग बिजनेसमैन हैं, जॉब वाले हैं, पूरा दिन समय नहीं दे सकते हैं, तो आपको बिना कमिटमेंट का भाई वाला रिवीजन सेशन भी दिया जाता है जो हर बैच में मिलता है। ये मेरा एक अपना कमिटमेंट है और इसीलिए मैं इसको कहता हूं बिना कमिटमेंट वाला।
जिसके कारण लोगों को एक अनदर लेवल पर सीखने समझने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प होती है और जिसके कारण स्टूडेंट कमाते भी हैं और जिसका फीडबैक आप Telegram पर हो या यूट्यूब के वीडियो में हो अनगिनत बार देखे हो। तो नुकसान को करिए बंद, क्योंकि हर दिन इधर उधर से पूछकर जो आप ट्रेड करते हैं उसके कारण अल्टीमेट नुकसान होता है और ये सेबी का डेटा, एनएससी का डेटा चीख चीख के बोलता है। तो वहां पर अगर आप सीखेंगे तो मार्केट की समझ आएगी। जैसे आज मैंने कहा कि मैंने कल कल थ्रू इस वीडियो में दिया था, प्रूफ देखिएगा, आईआईएफएल वेल्थ दिया था, प्रूफ के लिए देखिएगा, तो किस तरीके से उसमें पैसा बना जो आपके लिए दिया गया था। आप भी इसी तरीके से बिंदास स्टॉक सेलेक्ट करेंगे और जब हम बिंदास स्टॉक सेलेक्ट करते हैं तो हमें डर नहीं लगता है, हम आराम से ट्रेड कर पाते हैं। तो वो चीज़ का आपको पूरा मौका मिलेगा। तो nine seven zero eight zero nine four three two one आपके सामने नंबर है। थ्री प्लस थ्री का ऑफर लीजिए और स्वागत है आपके क्लास में, जहां पर मैं आपको क्या है नज़रिया और आपको एक प्यारा सी चीज़ बताता हूँ। ये जो गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड आप लोगों की मोहब्बत की वजह से जो मुझे मिला था, उस सेशन में एक छोटी सी झलक एक स्ट्रेटजी की मैंने दिखाई थी, वो भी मैं डिटेल में इस सेशन में बताने वाला हूँ। तो वो मौका बिल्कुल ना जाए कि क्या है, किस तरीके से है, कौन सी ये यूनिक चीज़ है। तो बहुत कुछ मिलेगा, बस मुलाकात होती है क्लास में। अब हम बात करते हैं वेदांता और Hindustan zinc के बारे में, जहां पे वेदांता ने जिंक इंटरनेशनल एसेट को अपनी सब्सिडरी Hindustan zinc बेचने का फैसला लिया है। ये डील 2981 मिलियन डॉलर में हुई है, जिसकी अगर हम वैल्यूएशन इंडियन करेंसी में बताएं तो 24,500 करोड़ है। अब यहां पर खबर यह है कि डील अगले 18 मंथ में स्टेप बाय स्टेप तरीके में कंप्लीट होगी। इस डील के कारण वेदांता को 25,000 करोड़ रुपए मिलेंगे। जी हां, तो वेदांता के लिए गुड न्यूज है क्योंकि उसके पास पैसा आएगा, कैश फ्लो आएगा। कहानी यही नहीं रुकती है, Hindustan zinc को टर्नओवर से जो उनके पास टर्नओवर होगा उससे रॉयल्टी भी देनी है। तो Hindustan zinc के लिए एक नहीं दो बैड न्यूज है। कैसे? पहला, एक तो रॉयल्टी देना है हर साल, और दूसरा क्या है कि ये 25,000 करोड़ Hindustan zinc ही तो देंगे, तो उनके पास से कैश फ्लो निकल जाएगा, तो उनके बुक्स में 25,000 करोड़ घटेंगे। तो ये एक निगेटिव इंपैक्ट होगा शॉर्ट टर्म में, ठीक है। अभी इस डील को केवल बोर्ड से मंजूरी मिली है, सरकार के पास भी इसमें बड़ी हिस्सेदारी है, यानी नजर रखिए सरकार के पास से हिस्सेदारी किस तरीके से आती है। तो टर्नओवर से जो रॉयल्टी है वो भी 2% की है, तो ये फैक्टर भी निगेटिव है। और सरकार किस तरीके से इसमें क्या एक्शन लेती है वो भी नजर रखने वाली बात है। तो यहां पर क्या है, वेदांता के लिए वन एंगल से गुड न्यूज, जो शॉर्ट टर्म की कहानी निकल के आएगी, और Hindustan zinc के लिए शॉर्ट टर्म में बैड न्यूज। तो अब किस तरीके से इस पे लेटेस्ट अपडेट आते हैं उस पे नजर रखना है। कोई भी चीज जल्दबाजी में नहीं करनी है, क्योंकि जल्दबाजी का काम शैतान का होता है। तो वीडियो को फटाफट लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। तो आई होप tata Motors के बारे में, vedanta के बारे में और Hindustan zinc के बारे में मैं आपको बेहतर समझा पाया हूं, और वीडियो को प्यार देते रहिए। Thank you so much.